हेलो फ्रेंड्स, मैं समिता स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज के ये वीडियो में हम देखेंगे 28 साइज का कटोरी ब्लाउज की कटिंग और स्टिचिंग। ये मेन फैब्रिक है मेरा और ये अस्तर का फैब्रिक है। सबसे पहले हम अस्तर के फैब्रिक पर बैक पार्ट का मेजरमेंट लेंगे। तो जितने आपके चेस्ट है, चेस्ट का चौथा करते हैं प्लस डेढ़ इंच करते हुए हमें कपड़े को फोल्ड कर लेना है और फोल्ड को अपनी तरफ करते हुए रखेंगे। देखिए इसी तरह से फोल्ड को अपनी तरफ करते हुए रखना है और नीचे से एक लाइन ड्रॉ करते हुए कपड़े को हम सीधा कर लेंगे। अब तैयार ब्लाउज की लेंथ मेरी तेरह इंच है तो मैंने एक इंच बढ़ा कर ली है। आपकी जो भी लेंथ आएगी उससे एक इंच बढ़ा कर ही लीजिएगा। डीप नेक के अकॉर्डिंग शोल्डर लिया है मैंने 4.5 इंच, आर्म होल लिया है मैंने 5 इंच। स्क्रीन पर दिए हुए मेजरमेंट के अनुसार मैं ये बैक पार्ट की कटिंग कर रही हूँ। आप चाहे तो अपना मेजरमेंट ले सकते हैं। अब चेस्ट हमारा 28 आ रहा है तो उसका चौथा आएगा 7 इंच और डेढ़ इंच मार्जिन का। हाफ इंच बाहर की तरफ लेते हुए ऐसे हमें तिरछी लाइन ड्रॉ कर लेनी है। डीप नेक के लिए हाफ इंच बाहर की तरफ लेते हैं और एक इंच पर हम आर्म होल की गोलाई दे देंगे हल्के हाथों से। अब हमें कमर का मेजरमेंट लेना है। कमर हमारी 26 है तो उसका चौथा आएगा 6.5 इंच और एक इंच बैक पार्ट की प्लेट्स के लिए और डेढ़ इंच मार्जिन का। देखिए इसी तरह से हमारी बैक पार्ट की मार्किंग कंप्लीट हो चुकी है। अब हमने जैसे मार्किंग की है उसी के बराबर से कट कर लेंगे। अब नीचे से भी फैब्रिक को सीधा कट कर लेना है। अब हम नेक का मेजरमेंट लेंगे। विथ में रख रहे मैं टू इंच और नेक की लेंथ रख रही हूँ मैं नाइन इंच और नीचे से विथ में टू पॉइंट फाइव इंच रखते हुए ऐसा चौकोन बॉक्स तैयार कर लेंगे और नेक का शेप दे देना है। अब जैसे नेक की मार्किंग की है उसी के बराबर से नेक को हम कट कर लेंगे। अब हमें फ्रंट पार्ट निकालना है। फ्रंट पार्ट हम न्यूज़पेपर के ऊपर निकालेंगे। तो देखिए एक इंच बेल्ट ब्लाउज है तो एक इंच छोड़ते हुए हमें ऐसी लाइन ड्रॉ कर लेनी है और ये लाइन को छोड़ते हुए बैक पार्ट रखेंगे और as it is back part की हमें मार्किंग कर लेनी है न्यूज़पेपर के ऊपर। अब न्यूज़पेपर के ऊपर हमें कटोरी कैसे बढ़ाते हैं ये भी हम न्यूज़पेपर के ऊपर देखेंगे। अगर आपका फैब्रिक एक मीटर का हो तो आप डायरेक्ट फैब्रिक पर निकाल सकते हैं। अब हमें फ्रंट के आर्म होल की गोलाई देनी है तो हाफ इंच अंदर की तरफ करते हुए हमें फ्रंट आर्म होल की गोलाई दे देंगे। अब फ्रंट के नेक का मेजरमेंट लेना है। विथ में रख रहे मैं टू इंच और नेक की लेंथ रख रही हूँ मैं सिक्स इंच और नीचे से विथ में टू पॉइंट फाइव इंच रखते हुए ऐसा हम चौकोन बॉक्स तैयार कर लेंगे और नेक का राउंड शेप दे देना है। अब बेल्ट है हमारा, बेल्ट निकालना है तो एक इंच छोड़ते हुए मैं थ्री इंच पर सामने की तरफ मार्किंग कर लेंगे और साइड से हमें थ्री इंच पर करना है, एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब सामने की तरफ एक इंच ऊपर की तरफ लेते हुए बेल्ट का शेप दे देना है हल्के हाथों से। अब कटोरी का मेजरमेंट लेते हैं। कटोरी ली है मैंने 4.5 इंच, सेंटर से 4.5 इंच, आर्म होल की तरफ से हमें 2.5 इंच और नेक की तरफ से एक इंच ऊपर की तरफ लेते हुए कटोरी का मार्किंग कर लेनी है। पूरे डॉट जोड़ लेंगे। अब जैसे मार्किंग की है उसी के बराबर से कट करना है। आर्म होल हम फ्रंट का ही कट करेंगे। देखिए मार्किंग के बराबर से हमें कट कर लेना है। अब जो हमारा फ्रंट का नेक है उसको भी कट कर लेंगे।
अब जो कटोरी की मार्किंग है उसको भी हमें कट कर लेना है। अब कटोरी कैसे बढ़ाते हैं ये भी हम न्यूज़पेपर के ऊपर ही देखेंगे। देखिए ये छोटी कटोरी हमारी निकल के आ रही है। अब ये छोटी कटोरी लेते हैं और पूरे न्यूज़पेपर के ऊपर एज it is उसको ड्रॉ कर लेना है। जैसे छोटी कटोरी की कटिंग की है उसी के बराबर से हमें उसको ड्रॉ कर लेना है न्यूज़पेपर के ऊपर। अब दोनों साइड से एक इंच एक इंच बढ़ा लेते हैं। बहुत ही छोटी साइज़ की कटोरी है हमारी। अब उसका सेंटर निकालते हैं। सवा एक इंच नीचे की तरफ लेते हुए हमें इसे तिरछी लाइन ड्रॉ कर लेनी है। अब सामने की तरफ से हाई हुक के लिए हाफ इंच बढ़ाएंगे और साइड से सिलाई मार्जिन के लिए हाफ इंच बढ़ा लेना है और कटोरी का शेप दे देंगे हल्के हाथों से। देखिए ये बड़ी हुई कटोरी हमारी निकल के आ रही है। अब इसी को हमें अस्तर के फैब्रिक पर रखते हुए पूरे पार्ट हमें कट कर लेने हैं। देखिए इसी तरह से सभी पार्ट हमें अस्तर के फैब्रिक पर रखते हुए कट करेंगे। देखिए सभी पार्ट हमारे न्यूज़पेपर के ऊपर निकल के आ रही है। तो देखिए मेन फैब्रिक के साथ और अस्तर के फैब्रिक के साथ मैंने सभी पार्ट कट कर लिए हैं। मेन फैब्रिक कट करते वक्त हाफ इंच बढ़ाकर ही कट कर लीजिएगा मेन फैब्रिक को। अब इसकी हम stitching देखेंगे फ्रंट साइज की। तो देखिए मेन फैब्रिक पर हमें रॉन्ग साइड पर रखना है अस्तर का फैब्रिक और पूरे चारों साइड से हम उसको स्टिच कर लेंगे। देखिए बराबर से हाथ से प्रेस करते जाइएगा और सिलाई करते जाइएगा ताकि अंदर की तरफ करिया खरीस ना रहे, इसका ध्यान रखें। अब हमारा जो मेन फैब्रिक बाहर की तरफ आ रहा है उसको हमें अस्तर के फैब्रिक के बराबर से ही कट कर लेना है। देखिए इसी तरह से दोनों पार्ट हमें रेडी कर लेने हैं कटोरी के। अब हम साइड का पार्ट रेडी करेंगे तो साइड का पार्ट भी हमें मेन फैब्रिक पर रॉन्ग साइड पर रखेंगे और पूरे चारों साइड से हमें स्टिच कर लेनी है। चारों साइड से हम स्टिच कर लेंगे। हाथ से थोड़ा प्रेस करते जाइएगा और सिलाई करते जाइएगा ताकि अंदर की तरफ करिया खरीस ना रहे, इसका ध्यान रखें। देखिए इसी तरह से चारों साइड से हमें स्टिच कर लेनी है फिनिशिंग के साथ। अब हमारा जो मेन फैब्रिक बाहर की तरफ आ रहा है उसको हमें कट कर लेना है। अस्तर के फैब्रिक के बराबर से ही हमें मेन फैब्रिक कट करना है। देखिए इसी तरह से हमें दोनों पार्ट रेडी कर लेने हैं। अब हम बेल्ट रेडी करेंगे तो बेल्ट हम मेन फैब्रिक पर राइट साइड पर रखेंगे अस्तर का फैब्रिक और नीचे से हाफ इंच का मार्जिन कवर करते हुए बेल्ट को अटैच कर लेना है। अब अस्तर का फैब्रिक पलटाते हुए उसके ऊपर से हमें स्टिच कर लेनी है तो सिलाई मार्जिन अंदर की तरफ लेते हुए हमें स्टिच कर लेंगे और पूरे फैब्रिक को फोल्ड करते हुए क्रॉप स्टिच कर लेनी है।
देखिए, इसी तरह से पूरे फैब्रिक को फोल्ड करते हुए रॉ स्टिच कर लेंगे। अब हमें मेन फैब्रिक पर अस्तर का फैब्रिक अटैच कर लेना है। तो अस्तर के फैब्रिक के बराबर से ही हमें स्टिच कर लेनी है। अब हमारा जो मेन फैब्रिक बाहर की तरफ आ रहा है उसको हमें कट कर लेना है। देखिए, इसी तरह से सभी पार्ट हमारे दो दो पार्ट रेडी कर लेने हैं। मेन फैब्रिक के साथ अटैच कर लेंगे। अब इसकी हम stitching देखेंगे। तो आप कटोरी का डाट दे देना है। तो एक इंच पर हमने नीचे से लिया है और ढाई इंच रखा है मैंने लेंथ में। इसे हमें डाट की स्टिच कर लेंगे, पक्की स्टिच कर लेनी है। अब इसको हमें साइड के पार्ट के साथ अटैच कर लेना है। देखिए, इसी तरह से दोनों कटोरी हमें रेडी कर लेनी है। नीचे से विड्थ में रखा है मैंने एक इंच और लेंथ में रखा है मैंने 2.5 इंच। ऐसे स्टिच करते हुए डाट की स्टिच कर लेनी है। देखिए, दोनों कटोरी हमारी आमने सामने रखते हुए रेडी हो चुकी है। अब इसको हमें साइड के पार्ट के साथ अटैच कर लेना है। तो कटोरी अटैच करते हुए हमेशा गले की तरफ से ही जॉइन कर लीजिएगा। नीचे हमारी कम ज़्यादा हो तो हम बेल्ट लगाने से पहले कटोरी को थोड़ा छाट सकते हैं। दोनों फैब्रिक एक साथ आ, आने चाहिए। देखिए, अब हमें बेल्ट अटैच कर लेना है। तो हाफ इंच का मार्जिन कवर करते हुए हमें बेल्ट को अटैच कर लेना है। तो इसलिए हम न्यूज़पेपर पर बेल्ट ब्लाउज है तो एक इंच बड़ा कर लेते हैं। हाफ इंच नीचे और हाफ इंच ऊपर की तरफ जाता है तो हमारी मार्जिन बराबर हो जाती है। तो देखिए, अब हमें हुक की पट्टी अटैच कर लेनी है। तो हुक की पट्टी मैंने अस्तर के फैब्रिक की ली है और जो हमने हाई हुक के लिए हाफ इंच छोड़ा था उसी मार्जिन को कवर करते हुए हमें पट्टी को अटैच कर लेना है। अब पट्टी को पलटाते हुए पट्टी के ऊपर से हमें स्टिच कर लेंगे और पट्टी को फोल्ड करते हुए कॉर्नर की स्टिच कर लेंगे। अब पूरे पट्टी को फोल्ड करते हुए एक फिनिशिंग की स्टिच दे देनी है। आप चाहे तो रोप स्टिच भी रख सकते हैं। देखिए, इसी तरह से हमारा ये पार्ट रेडी हो चुका है। और नेक हम बैक पार्ट का और फ्रंट पार्ट का एक साथ अटैच कर लेंगे। अब हमें दूसरे पार्ट को हमें हाई की पट्टी अटैच कर लेनी है। तो हाई की पट्टी हमेशा मेन फैब्रिक की ही लीजिएगा और हाफ इंच का मार्जिन कवर करते हुए पट्टी को अटैच कर लेना है और पट्टी को पलटाते हुए पट्टी के ऊपर से हमें स्टिच कर लेंगे और पट्टी को फोल्ड करते हुए कॉर्नर की स्टिच कर लेनी है और पौना एक इंच बाहर की तरफ निकालते हुए पट्टी को फोल्ड कर लेंगे और एक फिनिशिंग की स्टिच दे देनी है। देखिए, जो सामने की तरफ फैब्रिक आ रहा है उसको कट कर लेना है और एक पैर का मार्जिन रखते हुए एक स्टिच और कर लेंगे। देखिए, इसी तरह से मेरे दोनों पार्ट रेडी हो चुके हैं। आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट में बताइए। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।